पत्राव तोड़फोड और मुस्लिम समाच का रोड़ पर प्रदर्शन BMC का रोका रास्ता फिर गाड़ियों में मचाई तोड़फोड मुंबई के धहरावी में मस्जद की विवादित मीनार को लेकर कुछ ऐसा ही मनजर था और अब मुस्लिम कमेटी ने ही उसे धहरा दिया है दुरसल मुंबई के धहरावी में महभूबे सुबानिया मस्जद के अवयाद पार्ट को तोड़ने को लेकर तनाव ठैला हुआ था जब यमसी के टीम अवयाद हिस्से को तोड़ने पहुची तो गुसाई भीर ने हंगामा कर तोड़ फोर मचा दी लोग रास्ते पर बैट कर रांदूलन कर रहे थे कालवाई करने पहुची नगर पालिका की गाड़ी को भी भीर ने तोड़ दिया मौके पर भारी पुलिस बल मौझूद होने के बावजूद मुस्लिम समाज ने एक ना सुनी और विवाद बढ़ता गया तो मर्जद कमेटी ने साथ दिन का वक्त मागा था और खुद अवैद हिस्से को तोड़ने की बात तही थी सोंबार तड़के ही मर्जद कमेटी की तरफ से खुद उस अवैद हिस्से को तोड़ा जाने लगा मर्जद के उपर 20 फीट का मेलार का हिस्सा है जो मुख्य रूप से अवैद है उस पर ग्रीन कर्टल लगाया गया है मर्जद कमेटी इस पर लकड़ी लगाकर उस अवैद हिस्से को तोड रही है आपको बता दें कि मुंबई के धरावी में 90 फीट रोड पर 25 साल पुरानी सुभारिया मर्जद को अवैद बताते हुए BMC द्वारा गिराया जाना था लेकिन लोग इसका विरोध कर रहे थे मुसलिम समाज के लोग भी तीराज से ही सडकों पर बैठ कर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे मुसलिम समाज के लोगों का कहना था कि ये मजद बहुत पुरानी है इसलिए इसे नहीं तोड़ा जाना चाहिए ऐसे में बीमसी के अधिकारी मजद तोड़ने के लिए पहुँचे तो प्रदर्शन कारी लोगों ने उनके गाडियों पर पत्थराव भी कर दिया हिंदू संगठन ने आरोप लगाया था कि यहां चलने वाला मदर्सा गैर कानूनी है इसके निर्मान के लिए नगर निगम से किसी भी प्रकार की अनुमती नहीं ली गई थी जिसके बाद ये मामला अदालत में भी गया मुंबई हाई कोट ने पिंपरी चिंचवर्ड शहर में बिना अनुमती बनाए गए मदर्से मस्जिद मंदिरों तथा अन्य धार्मे के स्थलों पर अतिक्रमन विरोधी कारिवाई करने के आदेश दिये जब ये मामला तूल पकड़ने लगा तो शोशल मीडिया के जरिये बिनी जानकारी के अनुसार मुस्लिम समाज इखता हुआ और प्रदैशिन का तौर बढ़ता ही चला गया अब मज्जिद के कमेटी खुद इस अबैद मीनार को तोड़ रही है